हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Seema. Seema ki Diary and blog में आप सबका वेलकम है, स्वागत है आप सबका। और आज हमारी रेसिपी है सेवई की। आज हम सेवई बनाएंगे। बहुत ही टेस्टी लगती है सेवई बनाने में, खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। बनने के बाद देखिए कितनी अच्छी लग रही है देखने से ही। और अभी जब ये एकदम से ठंडी हो जाएगी उसके बाद देखिए कैसी लगती है, एकदम रबड़ी की तरह लगती है। ये एकदम से ठंडी हो गई है, देखिए एकदम रबड़ी की तरह लग रही है। कम से कम दूध में देखिए कितनी अच्छी लग रही है, देखने से ही बहुत ही टेस्टी बनी है। और अब हम चल रहे हैं इसको बनाने के तरफ। चल रहे हैं इसको हम बनाने के लिए। यहाँ पे हमने ले लिया है मोटी वाली सेवई, ये मोटी वाली है सेवई। यहाँ पे हमने ड्राई फ्रूट्स ले लिए हैं और इसको हम काट लेंगे। काजू को नहीं काटेंगे, मखाने को भी नहीं काटेंगे। बाकी जो हमारे बादाम है इसको हम ऐसे पतले पतले काट लेंगे। ये देखिए जैसे हमने एक काटा है ऐसे ही हम सारे बादाम काट लेंगे। और देखिए ये एकदम से मोटी वाली सेवई है, ये जो एकदम पतली वाली आती है वो नहीं है, ये मोटी वाली सेवई है। और इसको अब हम चल रहे हैं घी में भूनने के लिए। देसी घी में हम इसको बनाएंगे, देसी घी में हम भूनेंगे। यहाँ पे हमने कढ़ाई रख दिया गर्म होने के लिए। कढ़ाई हमारी गर्म हो चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच देसी घी। और घी जब गर्म हो जाएगा फिर हम, हम उसमें सेवई डाल करके अच्छे से भून लेंगे। इसको हमको खूब अच्छे से भूनना है और धीमी आंच पर ही भूनना है, तेज़ आंच पर नहीं भूनना है। देखिए कितने अच्छे से भून गया है। ये लगभग एक कटोरी सेवई थी जो हमने लिया था। और अब हम इसमें डालेंगे दूध। आधा लीटर से ऊपर ही दूध हम इसमें डालेंगे। फुल क्रीम का दूध है ये जो हम डाल रहे हैं। और इसको हम चलाते रहेंगे, छोड़ना बिल्कुल नहीं है, नहीं तो पकड़ने लगता है। दूध थोड़ा सा हम और डाल देंगे और डाल करके हम अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे, चलाएंगे। चलाते हुए ही हम पकाएंगे इसको। साइड से जो भी लग जाते हैं दूध उसको भी हम साथ में चलाते हुए छुड़ाते रहेंगे, जिससे बहुत अच्छा एकदम से टेस्ट आता है, और नहीं तो बाद में वो जलने लगता है। अब हम इसको ऐसे ही पकाएंगे, चलाते रहेंगे हम। और जब तक हम इसको पका रहे हैं, चला रहे हैं, तब तक आप लाइक कर दीजिए। लाइक करना बिल्कुल फ्री होता है। देखिए थोड़ा गाढ़ा होने लगा। अब हम इसमें डालेंगे चीनी। चीनी हम यहाँ पे चार चम्मच चीनी डाल रहे हैं। आप अपने हिसाब से मीठा डाल सकते हैं। यहाँ पे हम चार चम्मच ही चीनी डालेंगे और चीनी डाल करके भी अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए दूध एकदम से गाढ़ा होने लगा है अब, और दूध गाढ़ा होने लगा है। सेवई भी हमारी तो ऐसे ही भुनी थी, एकदम से पकी थी, थोड़ा दूध में ही अच्छे से चला लेना है। और ये मखाने हैं जो ड्राई फ्रूट्स हमने लिए थे वो सब हम इसमें डाल देंगे। ड्राई फ्रूट्स को इस अच्छे से जब दूध में पकाने से उसका फ्लेवर और भी अच्छा आता है। और इसी के साथ हमने इलायची दाने भी डाल दिए थे, जिससे और भी अच्छा टेस्ट आता है इलायची दाने से।
इलायची पाउडर भी आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं। देखिए कितना गाढ़ा होने लगा ये। और साइड से हम चलाते रहेंगे, जिससे पकड़ने न लगे दूध, साइड से छुड़ाते रहेंगे। देखिए दूध हमारा एकदम से गाढ़ा होने लगा है, सेवई भी पक चुकी है। लेकिन अभी हमको इसको थोड़ा और पकाना है। बहुत ज़्यादा पतला आप खीर की तरह खाना चाहते हैं तो ऐसे भी ले सकते हैं। लगभग दस मिनट तक हमको इसको पकाना पड़ता है। अब देखिए हम ऐसे ही गाढ़ा निकाल लेंगे, बहुत ज़्यादा हम इसको और गाढ़ा नहीं करेंगे, इतना पतला हम निकाल लेंगे। और निकाल करके एक बाउल में हम निकाल ले रहे हैं। देखिए निकाल करके हम इसको बादाम और काजू के साथ गार्निश करेंगे। हमने थोड़ा सा बादाम और काजू निकाल लिया था ऐसे ही ऊपर से गार्निश करने के लिए, बाकी सारा मेवा हम डाल दिए थे। अब इसको हम अच्छे से गार्निश कर लेंगे। बादाम और ही निकाले थे हम काजू से। बहुत ही अच्छा टेस्ट लगता है, बहुत ही प्यारा लगता है। और आप लोगों को वीडियो कैसा लगता है प्लीज़ कमेंट करिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा, जिससे मैं भी कोई भी वीडियो डालूँ तो आप तक ज़रूर पहुँचे। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.